Hi everyone, welcome to pharmahop.pk exam guideline series This video will guide you कि आप किस तरह से PharmD first year के exams को अच्छे तरीके से prepare कर सकते हैं और अच्छे marks भी ले सकते हैं जो PharmD first year होता है उसमें वैसे भी guidance की ज़्यादा ज़रूरत होती है क्योंकि जब आप FSE से आते हैं तो FSE में जो त्यारी का pattern होता है आपके पास एक book होती है और आपको पता आता है कि इसी book में से ही paper आएगा इसके इलावा कहीं से नहीं आएगा जबकि university में ऐसा नहीं होता University में आपके पास एक से labels होते हैं और उसपेर सिर्फ टॉपिकर नहीं mention होता है कहां से करना है, कौन से बुक से करना है, किस तरीके से प्रपेयर करना है, कितना प्रपेयर करना है, इसके बारे में कोई गाइडिन्स नहीं होती, इसलिए जो है आपको जादा गाइडिन्स की ज़रूरत होती है, और शुरू में ही होती है, बाकी फिर वक्त के साथ-साथ आप बुक्स पढ़ने तब ही होगे तो ऐसा भी नहीं होता आपने इसको smart way में त्यार करना होता है आपने slides पढ़ने होते हैं आपने notes पढ़ने होते हैं सिर्फ books से पढ़ना जरूरी नहीं होता आपने जो है वह smartly चीज़ों को लेके चलना होता है फिर आपके अच्छे मांक्स प्याजेंगे और आपके कंसर्प्स भी क्लियर हो जाएंगे तो आपको यह वीडियो जो है वह करेगी, घर स्टाट दवीडियो कोड़ेट सबसे पहले इसमें टोडल मार्क्स की आवाधे से बात करें तो यह प्रॉफ जो होता है, वह थाउजन मार्क्स को मज़ाएं 2nd भी 1000 कही होता है और 3rd प्रॉफ भी 1000 मार्च कही होता है इसमें जो 1st एयर में subject wise मार्च की बात करें तो organic mystery, biochemistry, pharmaceutics, physical pharmacy, physiology जो है इसके जो थेरी का paper है वो 100 मार्च का होगा और practical का paper भी 100 मार्च का होगा जबके anatomy और histology जो है उसका थेरी का paper 50 मार्च का होगा और इनका practical भी 50 marks का होगा जबके English का जो paper है वो 100 marks का होगा और इसमें यह होता है कि अगर खुदा नहास्ता किसी की supply आती है थेरी में तो उसको practical क्या exam दुबारा नहीं देना पड़ता उसको जिर्फ वही paper देना पड़ता है दुबारा जिसमें उसकी supply ही होती है जैसे अगर उसको उसकी organic mystery की थेरी में supply है तो उसने organic mystery की थेरी का ही paper जो है वो दुबारा देना है उसको practical का paper दुबारा देनी की ज़रूरत नहीं होती तो इस तरीके से इसकी marks distribution है आगे subject wise discuss करते हैं कि आपने किस तरह से किस subject को कैसे पढ़ना है और हाँ हर paper को pass करने के लिए उसमें आपके at least 50% जो है न वो marks होने चाहिए तब भी आप वो paper pass कर सकते हैं सबसे पहले subject जो है न वो हमाई बास और गयानिक mystery और गयानिक mystery का ही पहला paper होता है तो यहीं से start करते हैं और गयानिक mystery जो हता है वो more or less जो है FSC वाली chemistry है उसी की थोड़ी explained version होती है इसमें जो learning resources के हवारे से बात करें तो इसमें notes जो है इसमें जो notes हैं वो सर इसलाम के जो lecture notes है वो आजाते हैं जो उनने daily classes में जो भी लिखवाए हैं आपके पास को होने चाहिए जो सर इसलाम वाला portion है आपने वो उनके lecture notes से कवर करना है उसके इलावा मैंम नौरीन के भी notes जो वो provide करते हैं classroom में भी share किया होंगे उसके इलावा जो है आप drive से भी ले सकते हैं उसके बाद slides आजाती है slides वो सारी slides जो आपको class में teacher से पढ़ाते हैं वो slides आपको at the end of session मिल भी जाते हैं उसके इलावा वो drive में भी होगी तो आपने वो slides से पढ़ना है और notes से पढ़ना है और इसके इलावा जो remaining जो topics हैं वो आपको drive में मिल जाएंगे अगर आपने book follow करनी है तो वो BS बहाल है सबसे पहले आप organic chemistry शुरू करना है उसके साथ कोई और subject भी start कर लें इसकी जो organic chemistry की त्यारिया वो इस तरीके से करनी है आपने कि सबसे पहले जो सहिस्लाम का portion है वो cover करना है उसमें stereochemistry और electrophilic, nucleophilic substitution reactions होंगे आपने इन दो topics को prepare कर लेना है जो सहिस्लाम के lecture notes है यह आपके वहीं से prepare हो जाएंगे उसके बाद आपने hydrocyclic mystery जो है उसको इस तरीके से prepare करना है कि आपने एक sheet लेने नहीं है उसके उपर आपने एक table बनाना है उसमें जो भी जितने भी hydrocyclic compounds है ना जिसकी जो I think slide से prepare करते हैं तो आपने वह जो है ना उस sheet लिख लेना है और उसके बाद आपने उनको याद करने वहां से उनको वहां से याद करना है क्योंकि आपकी visual memory strong रहेगी आपको वह compound भूलेगा नहीं इंडोल है तो आपको वह पूरा column याद रहेगा आपको जैसे exam में हैगा तो आपको फॉरां से याद आजएगा कि अच्छा ये उस column में इस तरीके से लिखा आगा है उसमें आप structure draw कर लें जो भी properties वगएरे हैं वह सारी उसी column में लिख ले और फिर वहां से याद करें क्योंकि उदर तो याद रहेगा लेकिन अगर आप slide से याद करेंगे तो वह एक ही sequence में होती है तो वह आपको दो तीन दिन बाद भूल जाएगा उसके बाद आपने यह topic prepare करना है उसके बाद जो है वह आपने करने है re-arrangements और reaction mechanism यह भी बहुत important topics हैं इसमें से questions आसमें आते हैं और इनको prepare करने के लिए आपका main focus जो है ना वो reactions पर होना चाहिए आपके reactions गलत नहीं होनी चाहिए आपको जो marks है वो reactions नहीं दिलवानी है अगर 10 marks का long है तब भी आपने वही reaction लिखना है और अगर 20 marks का long है तब भी आपने वही reaction लिखना है बस 20 marks का long ही होगा कि आप थोड़ी सी उसमें detail add कर देंगे साधा as compared to 10 marks का question होगा और अगर आपका reaction का लिखना है तो आप 10 pages का long लिखें पांच pages का long लिखें आपको marks नहीं मिलेंगे लेकिन अगर आपका reaction ठीक होगा तो अगर आप 2 pages का भी लिखेंगे तो आपको marks मिलेंगे इसमें तो और गैन के instrument त्यारी जो होती है वो आपने detail में इतनी नहीं करने होत है तो आपके reaction और structure वो बिल्कुल ठीक होने चाहिए उसके बाद जो classes है classes more or less वहीं FSC वाली तो आप वहां से प्रिपेर कर सकते हैं उसके बाद जो reactive intermediaries free radicals है यह भी आपने जो है वो slider से prepare कर लें और जो basic concepts है इसमें यह है कि आपको जो भी class में topics पढ़ाए गए हैं आपने वो लाजमी prepare करने हैं और जो नहीं पढ़ाए गए उनकी आप definitions और दो examples जो हैं वो याद कर लें क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है कि fire marks का इस पे note आ सकता ह है जैसे hybridization है उस पर five marks का note आ जाता है तो उसमें आपको अगर definition और दो examples आती होंगे तो आप वो attempt कर लेंगे और इसी तरह बाकियों को भी आपने इस तरह prepare करना है अगर आपको class में topics करवाए गए हैं तो उनको पूरा करें क्योंकि वो फिर paper में 10 marks का भी आ सकता है और उसक कि लावा आपको जो भी points वगेरा जो हैं बुक से missing out लगते हैं notes में तो आप बुक से पढ़ें और उसके बाद अपनी जो भी notes के printouts लिए हैं slides के printouts लिए हैं आप वहां पर लिख लिए या अगर आपने खुद से notes बनाया handwritten तो आप उसको वहां से add कर सकते हैं और इस तरह लिए से आपके खुद के notes पर प्रिपेर हो जाएंगे और आपकी तहरी अच्छी हो जाएगी अब आ जाता है इसका practical practicals के papers का यह सीन होता है कि जैसे आपके theory के papers खतम होते हैं उसके foreign बाद ही जो है आपके practical के papers शुरू हो जाते हैं और practicals के paper में ना आपको कोई भी दी जाएगी और साथ दो प्रैक्टिकल्स आपको जो है लिखने के लिए दिये जाएंगे वो आपको चिट के फॉर्म में भी हो सकते हैं तो इस तरह आपने वो दो प्रैक्टिकल्स के जितनी भी चीज़ें हैं जिसमें अपरेटर्स, केमिकल्स, डियक्शन, औप्जर्वे नहीं है या फिर वहाँ पर आप सब्सक्राइब लिख सकते हैं और बाकी रिजल्ट में भी आपने कोई भी जो है वेल्यू वगारा मैंशन नहीं करनी बहुत जो जो बेसिक इंफॉर्मेशन आपने वो लिखनी है फर्स्ट 20 मिनिट में उसके बाद जो है वह आप से शीट इसलिए बहुत ज्यादे इंपॉर्टेंट है कि आप जो भी आपको टाइम अलॉट हुए उसके अंदर अपना वेपर कंप्लीट करें वो शीट ना तो आपको दुबारा मिलेगी और ना एक्ट्रा टाइम आपको देते हैं इसके बाद आपकी पर्फॉर्मेंस स्टार्ट ह आपके पर्फॉर्मेस चेक करेंगे आपको मार्क्स देदेंगे उसके अप फिर चोटा सा टेबल वाइवा भी हो सकते हैं उसके बाद आपका आएगा में वाइवा इसमें जो है वह आपसे बेसिक चीजी पूछी जाती हैं मोस्ली जो है इसमें प्रैक्टिकल के और अगर उन्होंने तेरी में से पूछना हो तो वह डेफिनिशन बगार भी पूछते हैं में ली तो इसमें बस यही होते हैं नेक्स सबजेक है बास कुमिस्ट्री का, और नेक्स क्षेर बीसिका होता है, इसके लेर्निंग रिसूर्स में, जो है, वो नोट्स आ वो आपको at the end of session slides दे देते हैं, books में जो recommended book है वो है इसमें लिपन कॉट, इसकी preparation में जो important topics हैं, उसमें hormones आ जाते हैं, hormones से जो हैं, वो एक से जादा question भी आ जाते हैं, इसको आप JP से भी prepare कर सकते हैं, और vitamins हैं, vitamins को आप जो हैं, वो slide से prepare कर सकते हैं, या फिर notes जो drive में available हैं, आ सकते हैं, vitamins में आपने sources, उनकी deficiencies से क्या होता है, और उनकी toxicity क्या होती है, उनका function में इन क्या होता है, dose क्या होती है, यह चीज़े याद रखनी है, vitamins को इस तरिके से त्यार करें कि आप daily काना एक या दो vitamins त्यार करें, अगले दिन जब आप next वाले याद करेंगे, पिछले तो इस तरह यह भूलेंगे नहीं, अदर्वाइस यह भूल जाते हैं, इसके लावा enzymes बहुत important topic है, मेकालिस मेंटन equation important है, लिपिट्स में जो oxidation वगारा है, वो important है, इसके reactions important है, carbohydrates में जितने भी cycles हैं, क्रेप साइकल है, glycolysis है, यह सारे बहुत important है, आपने biochemistry में कोई भी topic छ तो अगर आपको topic छोड़ेंगे, तो हो सकता है, कि आपको question पूरा attempt ना हो सके, तो इसलिए बेतर है कि आप हर topic को cover करें, जो biochemistry का practical pattern है, वो वही है, जो organic में था, कि first 20 minutes में आपको एक sheet दी जाएगी, और दो practical जो हैं, वो लिखने के लिए जाएगे, जैसे आपको time खतम परफॉर्म करके identify किया है, उसके बाद आपके जो भी teacher है, आपके आप से performance के बारे में पूछेंगे, आपने वही explain करना है, कि मैंने यह test perform किये, यह confirmity test थे, और मेरा यह positive आया, यह negative आया, जिसके वैसे मुझे यह पता चला है, कि मेरा sample क्या है, तो आपने वो explain करना है, और आपने जो आपकी sheet है, उस पर भी वो सारी test वगरा लिखे ने, confirmity test कौन सा perform किया है, और आपकी observations क्या थी, इसके बाद आपकी performance complete हो जाएगी, फिर आईगी वाइवा की बारी, वाइवा जो है वो आपका जो practical notebook है, उसमें questions mentioned है, आप जो है practical से पहले वो सारे questions go through करके resources हैं वो आपके है slides, slides आपने लाजमी जो है वो go through करनी है, slides के आप printouts ले ले लें, उसके बाद आप slides को go through करें, उससे आपको ये फाइदा होगा कि आपको outline मिल जाएगी topic ही, कि अच्छा मैंने topic में यह यह points लाजमी prepare करनी है, उसके अलावा ही आपको key points देते हैं, paper में आ YouTube में जो भी information आपको लगता है कि यह मुझे add करनी चाहिए, वो आपने जो भी slides के printouts ले हैं, उसके ओपर वो add करें, इस तरह से आपके खुद के notes बंजेगे, और add and आपका अपना time जो है वो बचेगा, और papers में revision करने में बहुत जादा सानी होगी, इसके इलावा आप YouTube से बढ़ सकते हैं, YouTube पे काफी जादा channels हैं, वहां से आप पढ़े, diagram practice करें इनकी, और जो भी आप topic YouTube से भी पढ़ें, उसमें भी information आपको लगते हैं कि मुझे add करनी चाहिए, वो आप में जो भी slides के notes बनाए हैं, आप उसको वहां पे add करें, फिर paper में जो है, वो एक ही दिन की प्रैपली वो होती है, तो फिर आप वहां पे revision करना आपके लिए काफी जादा असान होगा, इसकी preparation यही है, कि आपने यह जितने सारे topic हैं, आपने इनको slides से पहले go through करें, उसके साथ आप YouTube वीडियो देखें, जब आपके concepts layer हो जाएंगे, तो फिर आपने जो है, वो बु करेंगे, concepts layer करना काफी जादा जुरूरी है, क्योंकि आगे pharmacology आपने पढ़नी है, तो pharmacology में important है कि आपको human physiology अच्छे तरीके से आनी चाहिए, ताकि आपको functioning, सारे system की functioning अच्छे तरीके से पता होगी, तो फिर आपको जो pharmacology हो जादा अच्छी समझाएगी, इसके इलावा जो topics जो है, डाइग्राम के तरू या फिर flow charts के तरू अच्छे तरीके से prepare हो सकते हैं, आप उनको उस तरीके से prepare करें, digestive system में जो signal transaction pathway है, वो बहुत important है, आप उसको flow chart के तरू याद कर सकते हैं, इस तरह बागी topics को भी आप easy way में याद करें ताकि आपको long term याद रहें, जो Physiology का practical का pattern है, वो यह होता है कि first 20 minutes में आपको एक sheet देंगे और साथ 2 practicals आपने लिखने है, after 20 minutes वो sheet ले ले लेंगे और फिर आपको एक नई sheet देंगे, उस पे आपने जो पहले 2 practicals लिखे हैं, उनमें से 1 practical आपने perform करना है, let's suppose आपको hemoglobin वाला practical performance के लिए आता है, तो आपन पूरी performance करनी है, उसके बाद आपका table viva होगा, इसमें table viva must होता है, जो 5 marks को होता है, उसमें आपसे practical related question ही पूछते हैं, कि hemoglobin की normal range क्या है, अगर hemoglobin की deficiency होजे तो क्या होता है, और male और female में क्या normal ranges है, इससे questions पूछेंगे और उसके बाद आपका table viva होजेगा, तो फिर external viva होगा, external viva जो लेगा, उसमें जो है आपसे questions generally पूछे जाते हैं, concept-based questions आता होते हैं, उसके इसमें जो है, आपसे function of kidneys पूछ सकते हैं, function of RBCs पूछा जा सकता है, WBCs पूछा जा सकता है, और यह पूछा जा सकता है, अगर इनकी deficiencies होजें, RBCs की deficiencies से क्या हो सकता है, औ इस तरह के questions होंगे और cardiac output की value क्यों होती है और GFR की normal range क्यों होती है इस तरह से questions पूछे जाते हैं next subject is physical pharmacy physical pharmacy के लिए जो learning resources है उनमें best जो है वो नीम notes है यह complete है आप आपका यह subject बहुत अच्छे तरीके से इन notes से prepare हो जाएगा उसके साथ YouTube वीडियो देखें वहां से आपके काफे हद तक concepts clear हो जाएगे और आपने जो books follow करनी है उसमें यह मसूद book और सिप्रा book है आप इनको follow कर सकते है इसकी जो आपकी preparation है ना वो notes से हो जाएगे उसके साथ आप YouTube पे जो lectures है वो लें तो आपके concepts भी clear हो जाएगे और आ काफी हद तक concepts हैं आपके concepts last me clear होने चाहिए आगे फिर आपको throughout professional life जो है वो काम हैंगे इसके इलावा भी जैसे यह topics and dispersions में immersion suspension है अगले चार साह तक आपकी topic चलते रहने हैं तो अगर आपने अभी first year में अपने topics layer किया होंगे तो आगे सिर्फ आपको revise करने पढ़ेंगे और आपके concepts वैसे ही clear होंगे उसके इलावा history of pharmacy पर भी लोंगा जाता है तो इसको रटा लगना है वो लगाए आप पिर इसको story की form में आप याद कर सकते हैं उसके इलावा आपके जो terms हैं वो काफी अतक्लियर होन की example आपको आनी चाहिए इसके लावा biology बहुत important chapter है rate and order of reaction से भी लाजमी लौंगा जाता है degradation पर इक important topic है इसमें जो है physical और chemical degradation है इस पर लौंगा सकता है कि कौन से factors होते हैं जो जो आपकी product है उसकी shelf life को effect कर रहे होते हैं तो आपको इनके बारे में पता आना चाहिए जैसे physical factors में light आ सकती है या फिर temperature है उसके लावा chemical factors में oxidation आ सकती है और इस तरीके से आपको यह topic प्रिपेर करने आपने इसका जो practical pattern है वो वही होगा जो पहले बताया है कि first 20 minutes में आपको sheet देंगे उस पर आपने दो practicals लिखने हैं जितने भी tables वगारे हैं उनको आपने blank छोड़ देना है सिर्फ headings वगारे आपने लिखने हैं और उसके table की जो values हैं वो आपने लिखने हैं बाकी procedure जो भी operators है वो सारा आपने वैसे ही लिखने है जैसे copy में लिखा था उसके बाद आपसे जब time आपका पूरा होजएगा वो आपसे वो sheet ले लेंगे उसके बाद आपकी performance टार्ट हो के वो लिखे लेनी है इस तरह परफॉर्मास कंप्लीट हो जागी इसके बाद आपकी बारी पार में जो है ना वह आपसे question जो है वो पूर सकते हैं जैसे सकते हैं। इसके इलावा जो है वो आप से पूच सकते हैं। डिस्टिलेशन यक्फिटेशन के आ है लाफ इसके अथि एक पूच सकते हैं। ऑसके वह आप से इस इसका सिर्श गिर्डिन इनकी द्रॉट्टी मौन के सर दुट सकते लावा हॉ merc suppl. पूच सकते have होती है cracking क्या होती है या फेस्ट इन वर्जिंग क्या होती है इससे रहें कि बेसिक इसको पर आपसे question बना कर बूच सकते हैं next subject है anatomy and histology anatomy and histology का जो paper होता है वो combine paper होता है 50 marks को ही होता है इसमें जो learning resources हैं वो है notes और slides आपकी उन टीचर की जो अभी आपको currently पढ़ा रहे हैं इससे आपको या idea होता है कि paper में कौन से topics ज्यादा आ सकते हैं और आपने कितना prepare करना है इसके अलावा जो notes है वो सरे लिके notes जो हैं वो drive में available हैं वहां से पढ़ सकते हैं books में जो है histology के लिए histology बाइलायक हुसेन हैं और anatomy के लिए इसके त्यारी में यह हैं कि सबसे पहले आपने slides कवर करनी हैं और साथ YouTube वीडियो देखें उन topics की जिन को आपको लगता है कि अभी आपको समझ नहीं है इसके बाद आपने वो topics book से prepare करना है जो आपको आपके टीचर ने कहीं हैं या आपको लगते हैं कि उसके लिए slides इनाफ नहीं है इसके लवा कुछ टॉपिक्स जैसे बें लगते हैं उनको आप निमोनिक्स के थूझ याद कर सकते हैं और डायग्राम प्रैक्टिस लास्मी करें जिस question में diagram है जिस भी topic में diagram है उसको आपने लाजमी वहाँ पर ड्रॉ करना है क्यूंकि कभी कभी ऐसा भी हो जाते है कि आपको question नहीं डायग्राम पर आ जाते है तो जिस टॉपिक की जो डाइग्राम मैं आपने वो लाजमी अच्छी तरीका से प्रैक्टिस कर लिए उसके जो अनैटमिका प्रैक्टिकल होता है वो वाकी से थोड़ा सा डिफरेंट होता है यह 50 मार्क्स का होगा और इसमें फॉर्स 15 से या 20 मिनिट में आपको एक या दो ड स्केलेटन की नहीं होंगी इसमें जो है डामिनल रीजिन की हो सकती है उसके लावा हार्ट की हो सकती है पाइलरी सिस्टम की हो सकती है रिप्रोडक्टिव सिस्टम की हो सकती है आई की हो सकती है इसमें इसकी जो भी लिस्ट होगे वह आपको जो है आपके टीचर शेयर कर द नहीं है जब आपका डाइग्राम्स वाला पार्ट कंप्लीट होजगा फिर स्लाइड इडेंटिफिकेशन की बारी आगी इडेंटिफिकेशन में जो भी आपने इंफरमेशन लिखनी है वह आपको आपके टीचर प्रोवाइड कर देंगे उसके इलावा जो है आप किसे सीनिय इसके बारे में पूछ सकते हैं जो इस तरह का आपका वायवा होता है इंग्लिश का इंग्लिश की तियारी के लिए जो दो पोर्शन होता है एक पोर्शन में आपको CV राइटिंग, रिपोर्ट राइटिंग या फिर रीधिंग राइटिंग स्किल्स वगरा जैसे लॉग है वो आपने प्रिपेर करने हैं उन नोट से जो आपके टीचर आपको देंगे या फिर ये बुक्शॉप पे भी अविलेबल होते हैं आपने ये पोर्शन वहां से प्रिपेर करने हैं जो बाके का पोर्शन है जैसे डायलोग है, लेटर्स है, एप्लिकेशन है, एससे है ये अपने किसी भी BSE के जो English Grammar की भुक हैं आप ये वहां से प्रिपेर कर लें इस तरीके सा आपको English का वेपर तयार होजगा वैसे भी ये कि इसी इपरूटन बात की बोग्स पढ़ना या ना पढ़ना आपका अपनाद यह और यह ना चाहिए, शीनियर क्या कह रहे हैं, नोट्स, कह रहे यह साइट कह रहे हैं, जैसे नें आपका अपना अपनाद टृटिई होने में , किसी और के कहने अपना आपके notes बनेंगे उस time में और फिर revision तो time ही नहीं बचेगा तो इसलिए जरूरी है कि आप अपने आपको देखे कि आपको किस सरफ interest है अगर आपको books पढ़ने में जादे interest है तो आप शुरू से session के शुरू से books को पढ़ें ताकि आपके पास इतना time हो कि जब session off हो जाए तो आप slides को भी go through कर सकें Slides पढ़ना इसलिए important है क्योंकि ज़रूरी नहीं है जो आप book पढ़ने हैं उसमें से ही teacher ने वो slides बनाई है और sometimes ऐसा होता है कि teacher अपनी slide को उठाके question बनाके paper में दे देते हैं तो फिर उस वगत आपके लिए problem होगी इसलिए slides को लाजमी go through करें और जो student session के end पर पढ़ना शुरू करते हैं वो सबसे पहले slides और notes को cover करें उसके बाद वो topics जो उनको लगता है कि notes में या slides में नहीं है तो वो आप books से cover करें books का पढ़ना important है क्योंकि यह आपके knowledge को increase करती है और आगे professional life में काफी helpful होती है लेकिन बिल्कुल session end होने के बाद जब papers करीब हों तब books को पढ़ना is a very wrong way तो यह आपने खुड decide करना है कि आपने books को किस तरीके से पढ़ना है और किस तरीके से आपने exams के अची तेहरी करनी है दोनों बहुत अलग-अलग चीज़े है तो इनको balance करना आपके अपने उपर है यह फिर आपका final decision अपना आना चाहिए कि आपने कौन से subject की books कब से पढ़नी start करनी है और फिर exams के लिए आपने कब से शुरू करनी है That's it अगर आपका कोई भी इसके इलावा question है तो आप comment section में पूछ सकती है Drive का link जो है वापको description box में मिल जएगा Best of luck for your exams Thanks for watching Allah Hafiz